लियो हाँ मिट्टी निकालते हुए।
रुक जाओ मौसा बीच में
हेलो गाइस, आज मैं जा रही हूँ गर्मियों बरसातों की बेल लगाने। अब देखिए मैंने गड्ढा खोद दिया है। अब इसमें मैं डालूँगी गोबर।
गोबर।
ये गोबर डाल दिया है।
मैं भी डालूं?
हाँ डाल, इसको भी ले ले।
मुझे अजीब सा लगता है गोबर।
अरे गोबर ही तो खाद है, इसी से तो हमारी सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी होती है।
हाँ।
ये हमारी ऑर्गेनिक खाद है। वो सब बोल भी दे, बोलो भाई क्या बोल।
हाँ
ये है मेरी चचिंडे की बेल जो मैंने कुछ महीने पहले पन्नी में लगाई थी, आपको मैंने वीडियो दिखाई थी। अब देखिए कितनी बड़ी हो चुकी है।
बहुत बड़ी हो चुकी है।
अब मैं इसे निकाल रही हूँ पन्नी से।
हाँ।
अभी लगने जा रही है अपनी जगह पर। आजा मिट्टी डालो इसमें, वो मिट्टी डालो, हाथ से डालो। बच्चों को भी सिखाया जाएगा कि कैसे सब्जियाँ होती है।
आराम से उग गया।
अब इसको खूब दबाया जाएगा जिससे ये इसकी जड़ें हिले ना।
हाँ। और फिर धीरे धीरे करते करते बहुत बड़ा पेड़ बन जाएगा।
फिर इसमें चचिंडे लगेंगे। इसके पानी की, इसको थोड़ा सा वो दिया जाएगा जिससे इसमें पानी रुके। आज हमारे इधर बहुत बारिश हुई है जिससे मुझे बेल लगाने का अच्छा मौका मिल गया। इससे मेरी बेल और अच्छी हो जाएगी। इसमें पानी पहले से ही पड़ गया है। बेल ये भी पन्नी में लगाई थी, अब इसको लगाती हूँ मैं।
तोरी। ओके। आराम। तोरी भी बड़ी हो जाएगी और उसकी तरह पेड़ बन जाएगी। मुझे तो मज़ा आ रहा है।
आज मेरे साथ मेरी प्यारी सी बिटिया आई है, मेरी देवरानी की बहन की बेटी है ये। इसे भी यहाँ अच्छा लग रहा है और मेरी मदद कर रही है ये। बोलो मेरी मौसी का चैनल देखिए, सब्सक्राइब कीजिए नए व्यूवर्स।
हम्म। हाँ मैं तो चाहती हूँ। चाहती हूँ कि आपके बहुत सारे सब्सक्राइबर्स हो।
बोलते मौसी को। हो गया तो ये लग चुकी, ये है तोरी की बेल लग चुकी है।
हम्म।
आओ मिठी दूसरी बेल दिखाती हूँ मैं आपको।
तोरी की बेल। ये दूसरी बेल
ये है हमारी चचिंडे की बेल।
बहुत अच्छी बेल है। I like मेरे ऊपर चींटियाँ भी चढ़
एक चचिंडे की बेल ये मैं सुबह लगा के चली गई थी। ये अच्छे से हो गई अभी, जम गई अपने ढंग से तरीके से। और ये चचिंडे की दो बेल मैंने एक साथ लगा दी है। ये अपना भी अपनी जड़ें इधर उधर फैला देगी और दो बेलें एक साथ अच्छे से हो जाएगी।
हमने तो इसे बहुत अच्छे से दबा दिया।
थैंक यू एवरीवन मेरा चैनल देखिए और आपको मैं ऐसे ही कैसे सब्ज़ियाँ बोते हैं, कैसे फूल लगाते हैं, सीख बताती रहूँगी।
बाय।